बंगाल और वहाँ के जमींदार। अंग्रेज़ लोग जो आए थे मूलतः भारत एक व्यापारी के रूप में आए थे। यानी उनका आने का मूल उद्देश्य आर्थिक था, मुद्रा, धन। तो आर्थिक उद्देश्य की पूर्ति किसी अन्य तरीकों से भी की जा सकती है तो वे उसके लिए तैयार थे और उन्होंने शुरू में व्यापार के माध्यम से अपनी आर्थिक इच्छा को पूरी की, आर्थिक विकास किया। बाद में धीरे धीरे जब वे शासक बने तो व्यापार के अलावा उन्होंने कुछ अन्य ज़रिए ईजाद किए, जिसके माध्यम से उन्होंने अपनी आर्थिक मजबूती को और बढ़ाया। जब वे शासक बने सत्रह की प्लासी की लड़ाई के बाद, सत्रह के बक्सर की लड़ाई के बाद, जब उन्होंने बंगाल का शासन अपने हाथ में ले लिया। शासन को अपने हाथ में लेने के बाद कल्पना करिए सत्रह सौ चौहत्तर तिहत्तर की मैं बात कर रहा हूँ, चौंसठ की, आज से करीब 300 वर्ष पहले की बात, उस समय इतनी दूर से अंग्रेज़ भारत जब आते हैं, उन्हें भाषा का ज्ञान नहीं, उन्हें भारतीय भौगोलिक व्यवस्था का कोई विशेष ज्ञान नहीं, स्थानीय व्यवस्था का, उन्हें भारतीय आर्थिक स्थिति का ध्यान, ज्ञान नहीं, यहाँ के जो करेंसी है उसके बारे में कोई विशेष जानकारी नहीं, लेकिन वो शासक बन बैठे हैं। अब उनके सामने विवशता ये थी कि शासक बनने के बाद केवल व्यापार से ही शासन नहीं चल सकता और इसलिए कुछ ऐसे स्रोत पैदा करने होंगे जिसके माध्यम से पर्याप्त आय हो और उस आय के बल पर हम बंगाल का शासन चला सकें और हो सके तो उसका विस्तार भी कर सकें। उसी कड़ी में बंगाल और वहाँ के ज़मींदार, इसका ज़िक्र यहाँ किया जा रहा है। औपनिवेशिक भारत की शुरुआत बंगाल से होती है। उसका सर्वप्रथम उदाहरण बंगाल है। कारण भी स्पष्ट था, क्योंकि प्लासी की लड़ाई में सिराजुद्दौला को जब हराया, जिसका शासन बंगाल में था, तो पहले उनको बंगाल हाथ लगा। और जब उनको बंगाल हाथ लगा तो उन्होंने पहले बंगाल में अपनी स्थिति मज़बूत करने की सोची और उसकी शुरुआत वहीं से की। इसलिए सर्वप्रथम औपनिवेशिक राज्य भारत का बंगाल को कहा जा सकता है। यही वह प्रांत है जहाँ ग्रामीण समाज के विभिन्न तबकों को स्थापित करने, पुनर्स्थापित करने, पुनर्व्यवस्थित करने और भूमि संबंधी जो भी अधिकार हैं, उन अधिकारों की व्यवस्था को लागू करने का कार्य इन्होंने सबसे पहले वहीं शुरू किया। साथ ही एक नई राजस्व व्यवस्था भी वहीं सबसे पहले लागू की। उन्होंने कोशिश की कि जहाँ हम शासक हैं, उसकी शासन व्यवस्था को हम भरसक अपनी व्यवस्था में ऐसा ढालें कि हमारे लिए ये दूभर ना हो कि हम समाज को समझ सकें, हम वहाँ के आर्थिक व्यवस्था को समझ सकें, हम वहाँ के आय व्यय को समझ सकें, आदि आदि। और इसलिए सबसे पहला प्रयोग उन्होंने बंगाल में ही, सबसे पहला प्रयास उन्होंने बंगाल में ही किया। चलिए अब हम देखते हैं कि आखिर बंगाल में उन्होंने क्या क्या किया। ये तो समझ में आया हमको कि बंगाल क्यों, ये हमको समझ में आया कि भारत क्यों। उसके बाद हमने समझने की कोशिश की कि बंगाल क्यों, क्योंकि बंगाल में उनका शासन, औपनिवेशिक शासन सबसे पहले स्थापित हुआ, इसलिए बंगाल। और परिवर्तन की जरूरत क्यों थी? क्योंकि वो पूरे विदेशी माहौल से, पूरे विदेशी थे, किसी भी तरह की भारतीय व्यवस्था से उनको, उनका ताल्लुकात नहीं था, उनकी समझ नहीं थी। तो दोनों व्यवस्थाओं के बीच में सामंजस्य बैठाने का प्रयास उन्होंने सबसे पहले बंगाल में किया। और ये इसके लिए ज़रूरी भी था ताकि जो आय है, जो आर्थिक जो स्तंभ है, जिसके बल पर उनका यहाँ रहना संभव हो सकता है, वह मूल रूप से ज़मीन से आएगी। तो ज़मीन की व्यवस्था कैसी हो, भू राजस्व की व्यवस्था कैसी हो, कर कैसे लिया जाए, कैसे ये सुनिश्चित किया जाए कि जो कर की दरें तय की गई हैं वे उचित हों, कैसे यह सुनिश्चित किया जाए कि हर किसान कर दे रहा है और निर्धारित कर दे रहा हो, उसकी क्या लिखा पढ़ी होगी, कैसी व्यवस्था होगी। तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था अंग्रेजों के सामने कि कर व्यवस्था में ऐसा क्या किया जाए कि उनके लिए सरल हो जाए अपनी आर्थिक आय को समझना। और इसलिए उन्होंने सबसे पहला जो परिवर्तन किया उसे हम कह सकते हैं इजारेदारी या ठेकेदारी व्यवस्था। जैसा ठेकेदारी व्यवस्था शब्द से स्पष्ट है, एक तरीके से ठेका दे दिया गया जमीन का। हेस्टिंग्स, वॉरेन हेस्टिंग्स जो पहला गवर्नर जनरल बना भारत का, 1772 से 1785, और उसी के काल में पहली बार ब्रिटिश संसद ने, अंग्रेजी पार्लियामेंट ने पहली बार कंपनी के मामलों में दखल देते हुए दो कानून पारित किए, कई अधिनियम पारित किए, उसमें से दो अधिनियम बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक तो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट और दूसरा सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, जिसने अंग्रेजी संसद के अधिकारों को बढ़ाया और ईस्ट इंडिया कंपनी को अंग्रेजी संसद के मातहत लाने का पूरा प्रयास किया। इसमें क्या परिवर्तन हुआ? ये आखिर ठेकेदारी व्यवस्था क्या थी? हेस्टिंग ने लगान वसूली का जो काम है वह कंपनी से अपने हाथों में ले लिया। हेस्टिंग्स किसका प्रतिनिधित्व करता था? हेस्टिंग्स शासन का प्रतिनिधित्व करता था, तो उसने अपने हाथों में ले लिया कंपनी और भू राजस्व की वसूली के लिए जो प्रणाली उसने लागू की, उस प्रणाली को कहते हैं हम इजारेदारी व्यवस्था। इजारेदारी व्यवस्था ऐसी भू राजस्व प्रणाली है जिसके तहत ठेकेदारों के माध्यम से लगान वसूली की जाती है। लगान शब्द से तो आप वाकिफ हैं ही, लगान यानी भू संबंधी कर, जिसे हम राजस्व भी कह सकते हैं। तो इस प्रकार इजारेदारी व्यवस्था या ठेकेदारी व्यवस्था उसने लागू की। इसमें ठेका दे दिया जाता था कि तुम इस जमीन का ठेका हमको दोगे, इस जमीन का ठेका लो। और ठेका देने का आधार क्या होता था? सबसे ज्यादा बोली जिसने लगाई उसको वह जमीन दे दी जाती थी, उसका स्वामित्व उसको दे दिया जाता था, उसका पैतृक अधिकार उस पर हो जाता था उस ठेकेदार का, और उस ठेकेदार को उसका भूत स्वामित्व का अधिकार मिल जाता था। ये व्यवस्था जो थी ये पाँच साल के लिए थी। इस पाँच साल की व्यवस्था में एक बार कर तय हो गया, लगान तय हो गया था, तो ठेकेदार या इजारेदार को यह सुनिश्चित करना था कि वह तय हुआ लगान उचित समय पर अंग्रेजों को दे। इसी व्यवस्था को हम इजारेदारी कहते हैं और ये व्यवस्था बड़ी प्रसिद्ध हुई, ये अंग्रेजों के द्वारा लाई गई पहली व्यवस्था। इसमें फायदा क्या हुआ? अंग्रेज जो भाषाओं से वाकिफ नहीं थे, अंग्रेज जो स्थानीय स्थितियों से वाकिफ नहीं थे, अंग्रेज जो स्थानीय माहौल से वाकिफ नहीं थे, भूमि व्यवस्था से वाकिफ नहीं थे, उनके लिए तो असंभव ही था कि वे स्वयं जाकर टैक्स इकट्ठा करें, कर लें। साथ ही अंग्रेज अधिकारी भी तो कम थे, प्रारंभ में अंग्रेजों की संख्या कम ही थी, तो भारतीयों की मदद से कैसे सुनिश्चित किया जाए कि लगान समय पर हो, तो उन्होंने ये ठेकेदारी व्यवस्था की। इस ठेकेदारी व्यवस्था का एक फायदा और था।
और वह था कि भूमि जब नीलाम होती थी और सर्वोच्च बोली वाले को दी जाती थी तो नीलामी से होने वाली आय भी एक अतिरिक्त आय बन गई अंग्रेज़ों की। तो इस प्रकार इजारेदारी व्यवस्था एक बहुत ही अहम व्यवस्था थी, ये पंचवर्षीय थी। बाद में 1777 में 1770 में लागू हुआ। 1777 में इसे एक वर्षीय कर दिया गया। कारण क्योंकि कुछ अनुभव पुराने कड़ुए निकले। पाँच वर्षीय अनुबंध की अपनी दिक्कतें सामने आई तो इन दिक्कतों को हटाने के लिए इस अनुबंध को मात्र एक वर्षीय कर दिया गया और किसानों से यह सुनिश्चित कराया गया कि वे अधिकतम बोली लगाएँ, अधिकतम बोली लगान की भी लगाएँ। तो इस प्रकार इजारेदारी व्यवस्था भारत में पहली लगान व्यवस्था अंग्रेज़ों के द्वारा थी। बाद में इसमें थोड़ा सा सुधार किया। सन सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस भारत आए, जो गवर्नर जनरल के रूप में आए। लॉर्ड कॉर्नवालिस जब भारत आए, उस समय बहुत पैसा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने खर्च कर दिया था बहुत सारी लड़ाइयों में, चाहे वो मराठा की लड़ाइयाँ हों, चाहे वो टीपू सुल्तान के साथ फ्रेंच की लड़ाइयाँ हों, फ्रांस के साथ लड़ाइयाँ, बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई और इन लड़ाइयों में अंग्रेज़ों ने बहुत पैसा खर्च कर दिया था और ईस्ट इंडिया कंपनी वो फिर से ब्रिटिश संसद से पैसा मांग रही थी अपना शासन चलाने के लिए, अपनी व्यवस्था बनाए रखने के लिए, जो अंग्रेजी पार्लियामेंट के लिए संभव नहीं था बारंबार रकम भेजना। उसका तो कहना था कि कंपनी यहाँ आई है व्यापार करने के लिए, पैसा कमाने के लिए, उल्टा पैसा ना कमा करके हमको ना दे करके वो हमसे ही अब लोन ले रही है, तो ज़रूरत है कुछ सुधार करने की आर्थिक व्यवस्था में। इसको मद्देनज़र लगान व्यवस्था में फिर कुछ सुधार हुआ और कॉर्नवालिस जो है वो इसी उद्देश्य से भारत आता है कि किस प्रकार यहाँ की कंपनी की आर्थिक स्थिति को सुधारा जाए। उसका काल जो है वो कंसोलिडेशन का काल कहलाता है, यानी उसने विस्तारवादी नीति को रोककर, कंपनी की विस्तारवादी नीति को रोककर पहले कोशिश की कि हम अपनी आर्थिक व्यवस्था को मजबूत करें और उसके तहत उसने एक स्थायी बंदोबस्त की व्यवस्था करवाई। स्थायी बंदोबस्त क्या है? जैसा मैंने बताया, सत्रह सौ तिरानवे में कंपनी के द्वारा निर्धारित राशि, ये व्यवस्था सत्रह सौ तिरानवे में लागू हुई। कंपनी एक राशि निर्धारित कर देती थी जमींदार की सहमति से कि आपके पास इतना क्षेत्र है, भौगोलिक क्षेत्र आपके मातहत आता है जिसके आप जमींदार हो, इससे हमको वर्ष के अंत में इतना पैसा मिलना चाहिए।
कर के रूप में, राजस्व के रूप में। दोनों में जिस रकम पर सहमति हुई, वह रकम निर्धारित कर ली जाती थी और जमींदार के लिए आवश्यक था कि निर्धारित तिथि की संध्या के पहले वह राशि जमा कर दी जाए। तो इसमें ये जो राशि जो होती थी, इसमें पूर्व सहमति रहती थी, तारीख की भी और रकम की भी। और राशि को इकट्ठा करने का कार्य जमींदार के अधिकारी, जिसे अमल कहते थे, वे लोग करते थे। तो अमल लोगों का काम होता था गाँव में जाना, रैयत और किसानों के पास जाकर वसूलना, वसूल करने के बाद उसको पूरा इकट्ठा करके उसको हिसाब के साथ ज़मींदार को देना और ज़मींदार उसमें से कुछ हिस्सा रख के जैसा कि पूर्व में निर्धारित किया गया हो, बाकी शेष हिस्सा वह अंग्रेज़ों को दे दिया करता था। लेकिन दुर्भाग्य से यह व्यवस्था भी थोड़ी असफल रही। इसमें भी कई दिक्कतें आई और आने वाले समय में इसमें कुछ कठिनाइयाँ हुई। क्योंकि यह व्यवस्था थोड़े लंबे समय के लिए थी, इसलिए इसे स्थायी बंदोबस्त कहा गया। ऐसी व्यवस्था जो स्थायी थी।